हेलो दोस्तों, हम आज आपको बताएँगे कैसे आपका mobile जो है आपके लिए घातक रोगों का शिकार बना रहा है, आपको किस तरह से आपको अपने गिरफ्त में ले रहा है, इस बारे में हम बात करेंगे। जैसा कि हम सभी जानते हैं, मोबाइल phone या जिसे हम लोग मोबाइल phone, सेल phone, हाथ phone भी बुलाया करते हैं, या फिर cell phone, cellular phone, cell wireless phone, cellular telephone, mobile telephone या टेली टेली सेल phone एक इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण होता है जिसे हम लोग यूज़ करते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान पर बात करने के लिए। लेकिन इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा हैं। आज हम उसके बारे में बताएँगे क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं, कैसे हमारे ये शरीर पे, हमारे ऊपर ये बहुत ज़्यादा हानिकारक इम्पैक्ट कर रहा है। ये इलेक्ट्रॉनिक उपकरण सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक उपकरण नहीं, ये आपको कई रोगों जैसे कैंसर, नींद ना आना, टेंशन और भी कई तरह के रोगों का ये जनक है। किस तरह है ये हम आपको बताएँगे आज ज़रूर। देखिए, अपनी ज़रूरत या सुविधा के लिए इस्तेमाल करने के बजाय हम आप इसका गुलाम होते जा रहे हैं। हमें शारीरिक व मानसिक के साथ साथ सामाजिक बीमारियों का भी शिकार बना रहा है ये। इससे हमारी नींद खो रही है, हम भ्रम व भूलने के शिकार हो रहे हैं। बच्चों किशोरों के लिए भी यह स्थिति बहुत ही घातक है दोस्तों। और भी बहुत तरह के हैं, आप देखते होंगे जनरली क्या होता है कि सुबह में कोई अगर एक सुबह अगर कोई phone यूज़ करता है या फिर शाम को यूज़ करता है तो कई कई घंटे तक phone को दो से पाँच घंटे तक वो कंटिन्यूसली यूज़ करता रहता है। इसका बहुत बड़ा शारीरिक, मानसिक हर जगह इम्पैक्ट पड़ता है। तो क्या होता है कि इस phone में बहुत तरह के रेडिएशंस होते हैं जिसका हमारे शरीर पे बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है। पूरे सब कुछ हम आपको डिटेल में बताएँगे। अभी हाल ही में कुछ दिन पहले की बात है, हमारे जो अभी एक हम समझते हैं कि अगर हम अगर हम कुछ दिन पहले की इतिहास देखें, जब कुछ दिन पहले हम लोग phone नहीं था, लोगों का नींद ना आना इस तरह की बीमारियों को बिल्कुल भी कहीं कोई नामो निशान नहीं था, उनको सुकून से नींद आती थी और बहुत तरह के radiation, बहुत तरह की मानसिक बीमारियाँ नहीं होती थी। तो क्या हुआ कि समय के साथ हम लोगों ने आधुनिकता के लिए phone का यूज़ करना शुरू किया। उसका इम्पैक्ट ये हुआ कि आज बच्चों को कम उम्र में चश्मे लग रहे हैं। बच्चे mobile का उपयोग तो कर रहे हैं, चौबीसों घंटे यूट्यूब और बाकी वीडियोस देखते हैं, उसका इम्पैक्ट पड़ता है, बट साथ ही साथ उनके ऊपर शारीरिक और मानसिक बहुत ज़्यादा बुरा प्रभाव भी पड़ रहा है। 2015 में American non profit common sense media द्वारा लगाए गए अध्ययन के नतीजे बताते हैं कि दुनिया भर में करीब आठ से बारह साल के बीच के बच्चों करीब चार घंटे छत्तीस मिनट स्क्रीन मीडिया के सामने रहते हैं, यानी phone के सामने रहते हैं। वहीं journal of American medical association में प्रकाशित अध्ययन से पता चला कि social media, streaming, video, text messaging, संगीत, ऑनलाइन चैट रूम सहित डिजिटल माध्यमों का इस्तेमाल से किशोरों का न सिर्फ मानसिक स्वास्थ्य बिगड़ रहा है बल्कि एकाग्रता भी घट रही है।
वरिष्ठ न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर प्रवीण गुप्ता बताते हैं कि mobile से निकलने वाली रेडियो तरंगें न केवल दिमाग पर गहरा प्रभाव डालती हैं, बल्कि इससे सुनने की क्षमता भी कम हो जाती है। इससे ए डी एच डी जैसी मानसिक विकारों के खतरा कई गुना बढ़ जाती है। ए डी एच डी में क्या होता है ना, आपको किसी चीज़ का फ़र्क पड़ता है ना, आपको समझ में किसी चीज़ को जल्दी आप समझ नहीं पाते कि ये सही है या गलत, डिसीजन लेने की आपकी क्षमता भी काफ़ी गुना घट जाती है। विशेषज्ञों की माने तो mobile से निकलने वाले इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेटिक तरंगे शरीर के ऊतकों पर असर डालते हैं। इससे बड़े बच्चों दोनों ई मेसिया यानी इलेक्ट्रॉनिक मेसिया के शिकार हो रहे हैं। उनमें भूलने की समस्या बढ़ रही है। कई लोगों को बाथरूम में रहते हुए mobile रिंगिंग होने का भ्रम होता है। आपने ये चीज़ भी देखा होगा। नेटवर्क न मिलने पर बेचैनी महसूस होने लगती है। ये पहले रास्ते हमें याद रहते थे, अब बिना जीपीएस के रास्ते याद करना मुश्किल हो रहा है दोस्तों। वैसे तो mobile का जो है radiation से बचाव के लिए सरकार ने कई तरह की गाइडलाइंस जारी की है, जैसे phone को शरीर से दूर रखना है हमें, रात में सोते समय शरीर सिर के पास phone नहीं रखना है, बात करने के लिए स्पीकर या हैंड हेडसेट का इस्तेमाल करना है, कॉल की अपेक्षा एसएमएस और चैट को प्राथमिकता देने का आदि आदि आदि। कमज़ोर रेडियो सिग्नल वाले स्थानों पे आपको कॉल करने से परहेज करना क्योंकि वहाँ ट्रांसमिशन पावर बढ़ जाता है। इस तरह तो जब बाल गीले हों या मेटल के फ्रेम वाला चश्मा हो तो मोबाइल phone से बात करना नहीं चाहिए, क्योंकि मेटल और वाटर रेडियो रेडियो तरंगों के गुण गुण कंडक्टर होते हैं। यह भी ध्यान रखने वाली बात है कि मोबाइल phone आपके दिल के पास वाली जेब में नहीं होना चाहिए। साइबर एक्सपर्ट पवन कहते हैं कि आजकल स्टूडेंट्स कई प्रकार के पाठ्य सामग्री अपने स्मार्टफोन पर ही डाउनलोड करते हैं। कई मामलों में वे शिक्षकों के कहने पर ऐसा करते हैं, लेकिन स्टूडेंट्स को लगता है कि जागरूकता जागरूक करने करते रहने की ज़रूरत है ताकि वो बिना सोचे समझे कुछ भी डाउनलोड ना करें। अनजाने में लिंक्स ओपन करते हैं जिससे हैकिंग होने का भी खतरा बढ़ जाता है। तो दोस्तों ये थी मोबाइल phone के आपने देखा कि कितने ज़्यादा इसके इम्पैक्ट है, कितने बुरे प्रभाव है शरीर पे मानसिक। तो आप phone यूज़ करिए, नो डाउट आपको आज के समय की काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता है, लेकिन सबसे बेस्ट तरीका है कि एक लिमिटेड समय के लिए यूज़ करिए, अनावश्यक यूज़ ना करें। जितनी ज़रूरत है उतना ही चलाएं, जो ज़रूरत है सिर्फ वही चीज़ें ऑथेंटिकेट हो तो उसको देखें, उसको डाउनलोड किया जाए, अन्यथा आप और किसी चीज़ को डाउनलोड ना करें, जिससे कि आप और आ, आपके परिवार और आपके समाज में एक सामंजस्य बना रहे तथा ज़्यादा से ज़्यादा mobile के जो इंडोर गेम के जगह पर आउटडोर गेम जो बच्चे खेलते हैं इंडोर mobile में गेम, उससे अच्छा है, बेटर कई गुना है कि आप बाहर वो जाके गेम खेलें। तो ये जो डिटेल थी दोस्तों mobile के हानिकारक प्रभाव थे जो कि मैंने आपको बताया। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो और लोगों के साथ Share करें तथा हमारे चैनल को साथ ही साथ Subscribe भी करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपसे कोई भी लेटेस्ट जो अपडेट है वो मिस ना होने पाए। धन्यवाद।